जहन सात्यों आप सभी का स्वागत है सिबेग क्लासेस में आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं चेप्टर नंबर 4 भारत मेराश्टवाद ठीक है? इसके अबजेक्टिव कोशन को देखने वाले हैं ठीक है? यह सारे कोशन इंपोर्टेंट है तो सारे को याद कर लेना पहला कोशन है गदर पाटी की अस्थापना किसने और कब की? तो पहला का ओप्शन ए है गुरू दयाल सिंग 1916 चंदर सेखर आजाद 1922 लाला हर दयाल 1913 या फिर सोहन सिंग भाखना 1918 तो पहला का सही आंसर ओप्शन सी है लाला हर दयाल 1913 अगला कोशन है जालिया वाला बाग हत्यकांड कब हुआ था? तो जालिया वाला बाग जो हत्यकांड हुआ था वो 13 अप्रेल 1929 में हुआ था अगला कोशन है लखनव समझोता किस वर्स हुआ 1916, 1918, 1920 या फिर 1922 तो तीन का सही answer option ए हो जाएगा 1916 में हुआ था लखनव समझोता अगला question है आसायोग आंदोलन का प्रस्ता कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ सितंबर 1922 कलकत्ता अक्टूबर 1922 एहमदाबाद नॉवंबर 1922 फैजपूर डिसंबर 1922 नागपूर तो चार का सही answer option ए हो जाएगा सितंबर 1922 कलकत्ता अगला question है भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के सासक के समर्थन में सुरू हुआ 1922 तुर्की 1922 अरब अगला question है सवीने अवग्या आंदोलन कब और किस यात्रा से शुरू हुआ तो सवीने अवग्या आंदोलन 1929 में शुरू हुआ था दांडी यात्रा से option सी सही हो जाएगा अगला question है पूर्ण स्वाराज की मांग का प्रस्तो कॉंग्रेस के किस वार्षी का धिवेशन में पारित हुआ 1929 लहार 1931 कराची 1933 कलकत्त 1937 बेलगाव तो साथ का सही answer option A हो जाएगा 1929 लहार अगला question है राष्टिय स्वाय सेवक संग की अस्थापना कब और किसने की 1923 इजवी में गुरू गोल वलकर या फिर 1925 के भी हेटकवार तो option B सही हो जाएगा 1925 के भी हेटकवार अगला question है वल्लब भाई पटेल को सरदार की उपाधी किस किसान अंदोलन के दोरान दी गए बारदोली, एहमदाबाद, खेडा या फिर चमपारन तो 9 का सही answer option A हो जाएगा बारदोली अगला question है रंपा विद्रो कब हुआ 1916, 17, 18 या फिर 19 तो रंपा विद्रो 1916 में हुआ था option A सही हो जाएगा अगला question है गांधी जीने सावर मती आसरम की अस्थापना किस वर्स की 1895, 19, 1915 या फिर 1916 जो इसका सही answer option C हो जाएगा 1915 में किया था अगला question है भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस की अस्थापना किस वर्स हुई 1885, 90, 95 या फिर 1900 में तो बारदोली का सही answer option C हो जाएगा option A हो जाएगा 1885 में किया था भारती राष्टी कॉंग्रिस के अस्थापना कब गुए था? ठारो सु पचासी अप्शन A सही हो जाएगा अगला कोश्चन है ब्रह्म समाज की अस्थापना किसने की? राजा राम मोहन राय दयानन्स वर्शत्ति विवेकानन्द या फिर रामकृष्ण परमहन्स तो तेरा का सही आंसर आप्शन A हो जाएगा राजा राम मोहन राय ने किया था अगला कोश्चन है वर्ना क्यूलर प्रेस एक्ट कब पारित हुआ? 1870, 72, 78 या फिर 86 तो चौदा का सही आंसर आप्शन C हो जाएगा 1878 में हुआ था पारित अगला कोश्चन है जालियावला बाग हत्या कांड की जाच के लिए सरकार ने किस समीती का गठन किया था? तो सरकार ने हंटर समीती का गठन किया था आप्शन A सही हो जाएगा पंद्रा का सही आंसर आप्शन A हो जाएगा अगला कोश्चन है हिंदू महासभा की अस्थापना कब हुई? आप्शन A है 1915, 1923, 25 या फिर 85 तो इसका सही आंसर आप्शन A हो जाएगा 1915 अगला कोश्चन 4 चौरा कांड के परिनाम स्वरूप महत्मा गांधी ने किस अंदूलन को वापस ले लिया? खिलाफात अंदूलन, आसायोग अंदूलन, सवीने वग्या अंदूलन या फिर भारत छोड़ा अंदूलन तो इसका सही आंसर आप्शन B हो जाएगा अगला कोश्चन है स्वराज दल के अध्यक्ष कौन थे? मोतिलाल नहरू, मदन मोहन मालविये, जवालल नहरू या फिर चितरंजन्दास तो आठारा का सही आंसर आप्शन C हो जाएगा चितरंजन्दास अगला कोश्चन है साइमन कमीशन किस वर्स भारत आया? 1919, 1927, 1928 या फिर 30 तो 19 का सही आंसर आप्शन C हो जाएगा 1928 में आया था अगला कोश्चन है महात्मा गांदी ने नमक कानून किस दिन भंग किया? 31 अक्टूबर 1929, 2 मार्च 1930, 12 मार्च 1930, 6 अपरेल 1930 तो 20 का सही आंसर आप्शन D हो जाएगा 6 अपरेल 1930 को किया था अगला कोश्चन है 1932 इजवी में पूना समझोता किन के बीच हुआ था? महात्मा गांदी और अमबेटकर, गांदी जी और जिन्ना, गांदी जी और इर्वेन, गांदी जी और मैकडेनाल्ड तो 21 का सही आंसर आप्शन A हो जाएगा गांदी जी और अमबेटकर के बीच हुआ था अगला कोश्चन है पर्थम विश्वेयुद्ध कब आरंभ हुआ? 1914, 16, 18 या फिर 20 तो 22 का सही आंसर आप्शन A हो जाएगा 1914 में सुरू हुआ था अगला कोश्चन है महात्मा गांधी दच्छिन अफ्रीका से भारत कब लोटे? 1915, 16, 17 या फिर 18 तो 23 का सही आंसर आप्शन A हो जाएगा 1915 अगला कोश्चन है तिन कठिया पर नाली किन पर लागू थी? किसानों पर, वैपारियों पर, सर्मिकों पर या फिर उद्धोग पतियों पर तो किसानों पर लागू थी आप्शन A सही हो जाएगा अगला कोश्चन है रॉलेट कानून किस उद्देश से बनाया गया? तो पचीज का सही आंसर ओप्शन C हो जाएगा करांती कारी गतिवीदियों पर अंकूश लगाने के लिए अगला कोश्चन है रॉलेट कानून किस वर्स पारित हुआ था? ओप्शन A है 1908, 1909, 1919, 1920 तो 26 का सही आंसर ओप्शन C हो जाएगा 1919 अगला कोश्चन है नेहरू रिपोट किस वर्स परस्तूत किया गया? पचीज, सताइस, अठाइस या फिर तीस तो 27 का सही आंसर ओप्शन C हो जाएगा 1928 में अगला कोश्चन है ताना भगत आंदोलन का नेत्रित्व किस ने किया? अगला कोश्चन है भारत में होम रूल आंदोलन किस ने चलाया? लाला लाजपतराय, बाल गंगधर तिलक एवं एनी बेसेंट, विपिन चंदरपाल, दादभाय नौरोजी तो 29 का सही आंसर ओप्शन B हो जाएगा बाल गंगधर तिलक एवं एनी बेसेंट अगला कोश्चन है बार दोली सत्यागरा किसके नेत्रित्व में हुआ था? रविंद्र नाट टैगोर, लाला लाजपतराय, बललभाय पटेल या फिर बाल गंगधर तिलक तो 30 का सही आंसर ओप्शन C हो जाएगा बललभाय पटेल अगला कोश्चन है भारतिय राष्टिय कॉंग्रिस के पर्था मध्यक्ष कौन थे? महत्मा गांधी, व्योमेश चंद्रबनर जी, गोपाल कृष्न गोखले, दादा भाय नहरो जी तो 31 का सही आंसर ओप्शन भी हो जाएगा व्योमेश चंद्रबनर जी तो अब सारे कोश्चन हो गए है, यह सारे कोश्चन आपको याद कर लेना है